आज शेयर करेंगे आप लोगों के साथ कुछ किचन hacks जो कि बहुत ही कमाल के हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हैं। इससे आपका समय बहुत ही ज़्यादा बचने वाला है। उससे पहले आज लोगों के साथ शेयर करेंगे एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। सो दोस्तों, वेलकम है आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं एकदम बढ़िया होंगे। तो चलिए पहले हम रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ कटोरी से चीनी लिया हुआ है। उसके बाद छः से सात मैंने यहाँ पे हरी इलायची डाल दिया हुआ है। इसका हम बना लेंगे फाइन वाला पाउडर। तो इधर पाउडर हमारा बन चुका है। अब इसमें और चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी लिया हुआ है मैदा। कटोरी थोड़ी सी बड़ी थी इसलिए मैंने थोड़ा सा जो है खाली रखा हुआ है। जितना हमने यहाँ पे मैदा लिया हुआ है उतना ही हमें यहाँ पे सूजी लेना है। सूजी जो है आपकी बहुत ज़्यादा बारीक ना हो, थोड़ी सी हो तब भी चलेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटा वाला बिल्कुल भी नहीं चाहिए। मोटा वाला हो तो आप थोड़ा सा बारीक कर सकते हो। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। नमक हम इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे, एक छोटे चम्मच के आधा चम्मच के अनुसार देख सकते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को हाथों में लेके दिखाया। उसके बाद यहाँ पे एक छोटी चम्मच से आधा मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैं स्वीट्स बना रही हूँ, बहुत ही यम्मी वाला, बढ़िया वाला दोस्तों, जो कि बच्चे के साथ साथ बड़े लोग भी खाना बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम घी डालेंगे अच्छे से बाइंड होने के लिए। तो यहाँ पे आप दो से ढाई चम्मच डाल सकते हो। जितना अच्छे से डाल करके इसको अच्छे से रगड़ करके बाइंड होने तक करोगे ना, उतना ही यम्मी ये बन के तैयार होगा। तो इसे हम क्या करेंगे, अच्छे से हाथों से मसलते हुए मिला लेंगे। तो चलिए मिला लेते हैं हम। तो इसे हम दोनों हाथों से अच्छे हुए मसलते हुए मिलाएँगे। जितना बढ़िया से आप मिलाएँगे उतना ही बढ़िया ये बनके तैयार होगा। तो इसे दोनों हाथों से मसलेंगे तो प्रॉपर हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोगों को दिखा रही हूँ कितने बढ़िया से बाइंड हो रहा है। तो यहाँ से हो गया ना, जब भी आप बनाने लगो कोई भी रेसिपी इस तरीके से आपको खस्ता वाला चाहिए ना, तो आप इस तरीके से जब बाइंड होने लगे तभी उसमें करिए। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ जो चीनी पाउडर, जो चीनी पाउडर मैंने पाउडर बना के रखा हुआ था उसी को मैं मिलाऊँगी। तो यहाँ पे पाउडर की जो क्वांटिटी है आप कम ज़्यादा कर सकते हो। जैसे आपको बहुत ज़्यादा मीठा खाना है तो आप इक्वल में ले सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे इक्वल में ली हूँ। और अगर आप थोड़ा सा कम खाना चाहते हो तो आप उसकी क्वांटिटी जो है कम कर सकते हो। तो आपके ऊपर है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे अब हम करेंगे क्या, इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो मैंने इलायची को भी इसी टाइम पाउडर बना लिया हुआ था, तो आप चीनी में ही डाल देंगे तो बहुत बढ़िया वाला पाउडर बन जाता है। इसीलिए आप जब भी बनाइएगा तो अलग से कूट के मत डालिएगा, और अलग से भी आप डाल सकते हो, लेकिन अगर आप पाउडर में चीनी में डालोगे तो बहुत बढ़िया पाउडर बन जाएगा। अब आपको यहाँ पे दूध लेना है। दूध को डालते हुए आपने करना क्या है, यहाँ पे आटा लगा लेना है। ध्यान रखना है, दूध आपको एक साथ नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करके डालना है, क्योंकि जैसे ही आप दूध डालोगे ना, वैसे ही चीनी का जो पाउडर मैंने बनाया हुआ है ना, वो पिघलता रहता है। तो इसलिए आपको अंदाज़ा से थोड़ा थोड़ा करके डालते हुए एकदम से टाइट वाला आटा तैयार कर लेना है। सॉफ्ट वाला आटा नहीं चाहिए, टाइट आटा चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं थोड़ा थोड़ा दूध डाल रही हूँ, उसके बाद आटा को लगा रही हूँ। तो दोस्तों ये जो रेसिपी है ना, आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा अगर अभी तक बनाए हुए नहीं है, और अगर बना लिए हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कैसे बनाते हो, मेरी तरह या कुछ हटके। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसका लगाऊंगी आटा, एकदम से परफेक्ट वाला बनके तैयार हुआ है। बहुत ज़्यादा ना ही टाइट है ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, लेकिन आपको मीडियम में भी नहीं रखना है, थोड़ा सा टाइट रखना है, क्योंकि चीनी जो है धीरे धीरे पिघलती जा रही है। तो इस तरीके से हम आटा लगा लेंगे। तो चलिए हम आटा लगा लेते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस देते हैं आपको। तो यहाँ पे आटा लग चुका है, चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। अब यहाँ पे आपको एक लोई लेनी है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, मीडियम में आपको करना क्या है, बेल लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक लंबी सी पूरी जैसा बेल लिया हुआ है। अब आप ग्लास लीजिए, छोटी कटोरी या ढक्कन ले लीजिए किसी चीज़ का, और इस तरीके से सर्कल में कट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं सर्कल में कट कर रही हूँ, आप मन चाह आकार दे सकते हो। तो यहाँ पे मैंने सर्कल में कट कर लिया हुआ है। अभी ऐसे में अच्छा नहीं लग रहा है, ऐसे में थोड़ा सा डिजाइन कर लेते हैं। आप ले ले रहे हैं इस तरीके से पूड़ी छानने वाली झन्ना, और इसमें क्या करना है, इस तरीके से रखते हुए हाथों से प्रेस कर देने हैं। इससे क्या होगा ना, बहुत ही बढ़िया वाली डिजाइन आएगी। देख सकते हैं यहाँ पे आप अपना मन चाहा डिजाइन दे सकते हो। तो इस तरीके से मैं सारा का सारा बना ले रही हूँ। एक गुड्डे बिस्किट जैसा आएगा, इसका फ्लेवर भी सेम उसी तरीके से आएगा और देखने में भी सेम वैसे लगेगा। तो जिस तरीके से मैं यहाँ पे कर रही हूँ ऐसे ही मैं पूरा बना के कंप्लीट कर लूँगी। उसके बाद यहाँ पे आप चाहो तो ओवन में इसको रख सकते हो, बेक कर सकते हो, नहीं तो आप इसको फ्राई भी कर सकते हो। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो आप फ्राई भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं चलिए आप लोगों को दिखा रही हूँ कि फ्राई किस तरीके से करते हैं। तो मैं यहाँ पे पूरा का पूरा बना करके कंप्लीट कर ली हूँ। सेम इसी तरीके से आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है ना। तो ये डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है। तो इसी तरीके से आपको पूरा बना लेना है। उसके बाद क्या करना है, फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने ऑयल को रख दिया हुआ है गर्म होने के लिए। अभी पहले हम क्या करेंगे, पहले तो इसे हम चेक करेंगे कि हमारा ऑयल कितना ज़्यादा गर्म है। आपको पहले चेक क्या होना है, हॉट ऑयल चाहिए, क्योंकि अगर आप हॉट ऑयल में नहीं डालेंगे तो पूरा आपका जो बिस्किट है बिखर जाएगा। इसलिए आपका ऑयल जो है अच्छा खासा गर्म होना चाहिए। अब यहाँ पे तेल अच्छा खासा गर्म हो चुका है, आपने डालना है, डाल करके इसको फ्राई करके निकाल लेना है जब तक अच्छा कलर ना आ जाए।
तो फाइनल में इस तरीके से आप फ्राई कर लोगे और निकालने के कुछ देर बाद ये बहुत अच्छे से क्रंची हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा देखने में अच्छा लग रहा है, तो खाने में कितना ज़्यादा टेस्टी होगा। इसी तरीके से हम पूरा बना लेंगे। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों प्याज को लेकर के। तो आपने अभी तक कभी फ्रीजर में प्याज को रखा हुआ है, नहीं रखा हुआ है तो फटाफट से रख लीजिए, आपके काम बहुत ही ज़्यादा आसान होने वाले हैं। अगर आपको प्याज काटना बहुत ही ज़्यादा झंझटों वाला लगता है तो अब से एकदम से बंद हो जाएगा। आप प्याज काटने से बिल्कुल भी नहीं डरेंगे। आपको जब भी प्याज की ज़रूरत पड़ेगी तो आप हंसते हुए काटने को तैयार हो जाएंगे। अभी आप सोच रहे होंगे कि इस प्याज काटने का एक क्या तरीका है कि हम फ्रिज में रखेंगे तो हमें प्याज काटने के लिए मुश्किल नहीं उठाना होगा। तो चलिए आपको दिखाती हूँ। आपने क्या करना है, प्याज लेना है, प्याज को इस तरीके से फ्रीज़र में रख देना है और बंद कर देना है। अब इसके फ़ायदे क्या होने वाले हैं, जब भी आप फ्रीज़र में प्याज को रखेंगे उसके बाद जब भी आपको प्याज काटना होगा तो आप फटाफट से प्याज को निकाल लेंगे। निकालने के बाद आप जितना भी प्याज काट लो, आपको प्याज बिल्कुल भी आंखों में नहीं लगने वाला है। एकदम से आंखों में जलन नहीं होगी, आंसू नहीं आएंगे, आपको प्याज काटना झंझटों वाला नहीं लगेगा। तो अब से आप प्याज काटने का एक ट्रिक ट्राई कर लीजिए। आप फ्रीज़र में एक दो प्याज कंटिन्यू रखे रहिए, जब भी आपको प्याज काटना हो तो आप इस ट्रिक को ट्राई कर सकते हो। ढेर सारे पकौड़े बनाने हो तब भी आपने करना क्या है, प्याज को फ्रीज़र में रख देना है, एक घंटे के लिए छोड़ देना है, उसके बाद प्याज को कट करके रख लेना है। तो है ना प्याज की अमेजिंग सी ट्रिक। चलिए आगे का नेक्स्ट टिप देख लेते हैं, वो भी बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। आपने क्या करना है, चलते हुए गैस पे इस तरीके से तवे के ऊपर जो है अदरक रखना है और इसको अच्छे से कूट लेना है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसे कूटने के क्या फ़ायदे हैं, अच्छा खासा अदरक को क्यों नुकसान करना है भाई, अदरक बहुत ज़्यादा वैसे भी महंगा मिलता है। तो बहुत ही कमाल का टिप्स है, अगर आप ये ट्रिक ट्राई नहीं करे हैं तो एक बार ज़रूर करिएगा, आपका समय भी बचाएगा और आपका जो ये टिप्स है ना बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। आपने करना क्या है, अदरक लेना है, अदरक को अच्छे से साफ़ कर लेना है और इस तरीके से जलते हुए तवे पे रख के अच्छे से कूट लेना है। तो होता क्या है दोस्तों, कभी-कभी जब हम अदरक ढेरों लाते हैं घर पे और अदरक को रख देते हैं, या तो अदरक सूख जाते हैं नहीं तो सड़ जाते हैं और हम उसको फेंक देते हैं। तो अगर आपके भी अदरक सूख रहे हैं या सड़ रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आपने करना क्या है, जब भी अदरक आपके घर आए उसे अच्छे से धो लीजिए। धोने के बाद उसको ऊपर का छिलका निकालते हुए साफ़ सुथरा करते हुए इस तरीके से कूट लीजिए। कूटने के बाद आप क्या करेंगे, जलते हुए गैस के ऊपर इसको रखेंगे और अच्छे से इसे पका लेंगे। इस तरीके से पकाते हुए इसका जो पानी है सूख जाएगा। तो सूख जाएगा ना तो बहुत ही कमाल की टिप्स है, आप ना एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं करने के वाली क्या हूँ।
तो इस तरीके से आपको कंटिन्यू करना है। इसका कलर थोड़ा सा डार्क कर देना है, ब्राउन कलर कर देना है। तो आप लोग देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग आ चुकी है, काफ़ी ज़्यादा ये सूखने लगा है। हम करेंगे क्या, आप गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको अच्छा खासा होने देंगे ठंडा। तो यहाँ पे हो चुका है। जब तक आपको लगे कि नहीं इसमें पानी की मात्रा थोड़ी बहुत है, तब तक आपको गैस का फ्लेम ऑन ही रखने रखे रहना है, उसे छोड़ना नहीं है। थोड़ा सा भी ये होगा तो आपका जो अगला चीज़ रहेगा वो भी ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छा खासा इसका पानी जो है ख़त्म हो रहा है। तो मुझे लग रहा था कि नहीं इसमें थोड़ा बहुत पानी है, इसीलिए मैं इसको जो है कंटिन्यू चलाते रहे। ध्यान रखना है आपको इस तरीके से रख के छोड़ना भी नहीं है, आपको कंटिन्यू चलाते रहना है। अब ये लगभग हो चुका है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी और इसको मैं क्या करूंगी, नीचे उतार लूँगी और रख दूंगी ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो एकदम से ये कड़ा हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा सूख जाएगा। तो अगर आपके पास धूप की व्यवस्था है तो आप धूप में भी ये काम कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से सूख चुका है, एकदम से इसमें पानी की मात्रा बिल्कुल भी नहीं है। तब आपको करना क्या है, आप चाय पत्ती का डिब्बा लीजिए, उसमें इसको डाल दीजिए। जब भी आप चाय बनाने जा रहे हैं, आपको अदरक कूटना बहुत ज़्यादा आलस लग रहा है, चाय बनाने का मन नहीं कर रहा है ना, तो आप ये ऐसे करके रखेंगे ना तो आप चाय बनाने में बिल्कुल भी आलस नहीं करेंगे। आपने करना क्या है, अदरक को अच्छे से इस तरीके से कूट लेना है, सुखा लेना है और चाय पत्ती में मिला लेना है। अब जब भी आप चाय बनाओगे, आप चाय पत्ती के साथ साथ अदरक को भी डाल दोगे, आपको अदरक अलग से कूटना नहीं पड़ेगा। आपका जो अदरक है वो सड़ेगा नहीं, सूखेगा नहीं। तो इस प्रोसेस को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और हाँ, ट्रिक पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय।